नमस्कार दोस्तों! होता है जैमिनोर टैबलेट एक एमजी वद दो एमजी की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है जैमिनोर टैबलेट का उप्योग टाइप टू डाइबेटीज में ब्लड शुगर के लेविल को नियंतरन में करने के लिए किया जाता है जैमिनोर टैबलेट शरीर में ब्लड शुगर क के लेविल को कम करती है शरीर में शुगर के लेविल को नियंत्रण में रखना बहुत ही ज़रूरी होता है क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेविल ज्यादा रहने की वजह से किड्नी डैमेज हो सकती है आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है और शरीर की नसे डैमेज ह सकती है इसलिए शरीर में शुगर के लेविल को नियंत्रण में रखना बहुत ही जरूरी होता है खाना खाने के दो घंटे बाद एक नॉर्मल व्यक्ति का ब्लड शुगर लेविल एक सौ चालीज से कम होता है खाना खाने के दो घंटे बाद यदि किसी व्यक्ति का ब्लड स्टेज पर शुगर लेविल को नियंत्रण में करने के लिए रेगुलर एक्सरसाइज और लाइफ स्टाइल व खान पान में बदलाव करके ब्लड शुगर लेविल को नियंत्रण में किया जा सकता है यदि किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेविल 200 से ज्यादा है तो हम कह सक कि उस व्यक्ति को डाइबिटीज की समस्या है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। Side Effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में जैमिन और टैबलेट की वज़ा से कोई Side Effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में जैमिनोर टैबलेट की वज़ा से कुछ side effects हो सकते हैं. जैसे दस्थ होना, उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना, वजन का बढ़ना, पेट में दर्ध होना और सिरदर्ध होना आदी साइड इफेक्स जैमिनोर टैबलेट की वज़ह से हो सकते हैं. इसके अलावा Jaminora Tablet की वजह से शरीर का Blood Sugar Level बहुत ज्यादा कम भी हो सकता है इसलिए Blood Sugar बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए आपको Jaminora Tablet को लेने के बाद खाने को skip नहीं करना चाहिए और आपको Geminora Tablet को लेने के बाद आपको अपने regular schedule पर खाने का सेवन करना चाहिए। Geminora Tablet की वज़े से allergic reaction भी हो सकता है। यदि आपको Geminora Tablet को लेने के बाद सांस लेने में दिक्कत, मोगले होठो या तवचा पर सूजन, तवचा पर खुजली, तवचा पर रैशिस या एकदम से बुखार होता है। तो आपको तुरंथ ही डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। क्योंकि ये लक्षण allergic reaction के हो सकते हैं और allergic reaction होने पर तुरंथ medical treatment की आवशकता होती है। अब हम डिसकस करेंगे की Geminora Tablet को कैसे लेना recommended होता है। Geminora Tablet को सुबा breakfast के समय खाना खाते समय बीच में लेना recommended होता है। आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर शुरुआत में Geminora 1MG Tablet या Geminora 2MG Tablet को दिन में एक बार और सुबा के समय लेने की सला देते हैं। Geminora Tablet को हर रोज एक निर्धारिच समय पर लेना चाहिए। Geminora Tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और शरीर में ब्लड शुगर के लेविल की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है। इसलिए आपको Geminora Tablet को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की Geminora Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको Geminora Tablet के साथ साथ regular exercise करनी चाहिए। चिंता वतनाव से बचना चाहिए, परियाप मात्रा में नींद लेनी चाहिए। और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है, तो वजन को कम करना चाहिए। टाइप वान डाइबिटीज होने पर, कोई सरजरी होने पर, डाइबिटिक कोमा होने पर और डाइबिटिक कीटोसिस होने पर जैमिनोर टैबलेट को लेना recommended नहीं होता है। प्रेग्मेंट महिलाओं में ब्लड शुगर के लेविल को नियंत्रण में करने के लिए इंसुलिन को ही सबसे सुरक्षित माना गया है। प्रेग्मेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं के लिए जैमिनोर टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका जैमिनोर टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं